Hello Friends, Welcome to Abound Notes आज मैं आपको एक शांदार कोर्स के बारे में बताऊगा जिसका नाम Earth School है यह कोर्स फ्री है, इंटरनेट पे आसानी से एवेलेबल है और सभी उम्रे के लोग यह कोर्स कर सकते हैं टेड़ जो कि एक संस्ता है, इसने दुनिया के जाने माने एक्सपर्ट के साथ मिलकर यह कोर्स बनाया है टेड़ के बारे में अगर शॉर्ट में बताऊ तो यह एक यूटूब चैनल भी है इनके यूटूब चैनल पे शॉर्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो डाले जाते हैं और इनका कंटेंट काफी बेहतरीन होता है अर्थ स्कूल यह कोर्स आपको प्राक्रितिक दुनिया को समझने में काफी मदद करेगा यह आपको बताएगा कि आप अपने दुनिया पे कितने निर्भर है यहाँ से आपको यह भी पता चलेगा कि आपको अपनी मदर अर्थ की पहले से कितनी अधिक रक्षा, पोशन और देखबाल करने की आवशक्ता है ना सिर्फ आपके एक्जाम के लिए बलकि आपको अपने जीवन में आगे सक्सेसफुली बढ़ने के लिए यह कोर्स काफी मदद करेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज दुनिया भर में कोरोना वाइरस के वज़े से 150 करोड से अधिक बच्चे स्कुल नहीं जा पा रहे हैं कोरोना वाइरस का प्रभाव स्वास्थ और आर्थिक संकट से भी परे हो रहा है और इसी वज़े से आज दुनिया बर के छातरों के शिक्षा भी खत्रे में जा रही है जो भी शिक्षक है वह उनके स्टुडंट्स को आनलाइन पढ़ाने के लिए छट पटा रहे है और जो भी माता पिता है वो उनके बच्चों को बाहर की चीजों से जोड़े रखने के लिए आज अन्य चीजों का सहारा ढूंड रहे है इस संकट का प्रभाव कम करने के लिए आज वर्ल्ल के इन्वर्मेंटल एक्सपर्ट्स वर्ल्ल के फेमस एजुकेशन एक्सपर्ट्स इन्होंने एक टीम बनाई है जो की 50 एक्सपर्ट्स की टीम है इस team ने मिलकर एक course का निर्मान किया है जिसका नाम है Earth School Earth School इस course में 30 अलग-अलग adventures याने 30 अलग-अलग videos दे गए है इन videos की मदद से आपको नई चीज़े खोजने में, आपको celebrate करने में और आपको अपने खुद को nature से और ज़्यादा connect करने में काफी मदद होगी यह course टेड़ेट की टीम ने UNEP, UNEPI ने United Nations Environmental Program इनके साथ मिलकर यह course सभी स्तरों के चात्रों के लिए डिजाइन किये है यह course इस वक्त रिलीज किया है जब उसकी बहुत ज़्यादा आवशकता है इस प्रोग्राम को विश्व के 30 से अधिक संस्थाव ने support किया है जिसमें National Geographic, World Wide Fund for Nature और BBC JC फेमस संस्थाए है इस course को 22 April जो कि Earth Day के रुप में मनाया जाता है उस दिन launch किया गया था और यह course World Environment Day जो कि 5 June को होता है तक तक चलेगा लिकिन अगर आप यह तारिक मिस कर चुके हैं तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको यह course 22 April को ही चालू करना होगा यह course आप किसी भी वक्त चालू कर सकते हैं और किसी भी वक्त इसे समात भी कर सकते हैं यह course दुनिया के कई real concepts को cover करेगा जिन में कुछ आते हैं कि जैसे T-shirt जो हम पहनते हैं उसके sources क्या है वो बनता कैसे हैं दूसरा जो पानी हम पीते हैं उसके बारे में भी यहां पर बताया जाएगा इनका purpose क्या है and the food on our plates यह आता कहां से है इनको सही तरीके से इस्तमाल करनी के जरूत क्या है यह सारा हम इसमें देखेगे वीडियो के आखिर में एक quest रहेगा जहांपे आपको कुछ question पुछे जाएगे और इसके साथ साथ आपको एक वीडियो भी दिखाया जाएगा जो कि आपको additional information देगा इन सब के साथ साथ यहां course बहुत interactive बनता जाता है और इसके अंदर आपको additional content और भी extra चीजे और deeply concept समझने के लिए दी जाएगी इन चीजों के अंदर आपको videos रहेगे आपको online pdf book दी जाएगी और आपको पड़ाय भी जाएगा जो कि आप share कर सकते हो और खुद भी करके देख सकते हो lesson के आखिर में exercise होगी जो कि आपके उम्रनों साथ adjust की जाएगी तो यह सारे features इस course के है earth school आपके तीन प्रमुक समस्याओं का हल करेगा यह आपके तीन major problems solve करेगा तो चलिए देखते हो समस्याओं क्या है earth school यह विश्पक का व्यापक और बहतरीन जानकारी के लिए एकल मंच प्रदान करता है मज का मतलब दुनिया में बहुत से जानकारी है, बहुत से courses है लेकिन कुछ courses में information complete नहीं होती है वहाप incomplete होती है, कही पे उतनी अच्छी information नहीं दी जाती है जितनी देनी चाहिए, कही पे missing होती है, कही पे गलत भी होती है तो earth school ने सारी जो भी courses चल रहे है उन सब courses का जो भी सार होता है जो भी main चीज होती है उन courses की उन्होंने एक जगा पे इकटी किये और earth school का यह course बनाया है जिन में उन सारे courses की खूबिया आ जाती है जो दूसरा है, earth school आपको प्रकृती से जोडता है और जैसे की पहले कभी नहीं हुआ इसका मतलब आज तक बहुत से courses आये है लेकिन ऐसे बहुत कम courses होगे जिन्होंने आपको प्रकृती के साथ जोड़ा होगा तिसरा है कि अभी जो समय चल रहा है कोरोना वाइरस लॉक्डाउन का यह समय में यह course आपके माता पिता को काफी मदद करेगा और यह course जो भी यूवा है, जो भी बच्चे है उनके अंदर एक प्रेरना का स्त्रोथ, एक inspiration बनाएगा जो कि उनको नेचर के साथ जोड़ने में काफी मदद करेगा यह course करने के बाद, मदर एर्थ आपको जरूर ठैंक्यू बलना चाहेगी तो चलिए, देखते हैं, course करने से पहले आपको registration process करनी होगी तो registration कैसे किया जाता है, वो हम अभी देखेगे Earth School में register करने के लिए, आपको यह link डालनी होगी आपको यहापे नेले color में link दिख रही है, वो link आप अपने browser के address bar में डालिए यह link वीडियो के description में भी दिए, जिस पे आप click करके directly Earth School के website पहुच जाओगे आप देख सकते हो, नीचे एक picture है, यहापे arrow दिखाया गया है, जोके address bar की और दिखता है arrow के पास address bar है, जिसमें आप यह link डाल सकते हो और enter करने के बाद आपको यह page दिखाई देगा, जोकी TED 8 का page है वहापे Earth School भी लिखाई देगा, यही आपकी registration करने की website है इस page पर जाने के बाद, आपको इस page के अपर right hand corner पर register और sign in दिखाई देगा जैसे कि आपको register करना है, तो आप register पर click किजिए अगर आपका account पहले से बना होगा, तो आप sign in किजिए register पर click करने के बाद, आपको यह window दिखाई देगी जिसमें आपको login continue with google, login continue with facebook या फिर आपको अपना email डाल के भी login करते आता है यहाँ पर आपके इच्छा नुसार आप google, facebook या फिर आपका अन्या email address डाल के आप login कर सकते हो यह करने के बाद आपको continue पर click करना है इसके बाद continue पर click करने के बाद आपको एक mail send किया जाएगा और वहाँ पर आपको एक message दिखेगा यहाँ पर दिखा जाएगा कि आप अपना mail खोलिए और इसके अंदर जाके आप एक link दी गई है वहाँ पर जाके confirm कीजिए तो इस step पर आपको अपना email box चेक करना होगा example के तोर पर यहाँ पर एक Gmail का mail box दिया गया है जिसमें यह mail updates में आते हैं अगर आपको email updates में नहीं दिखाई दे रहा है या और अन्य folder में भी नहीं दिखाई दे रहा है तो आप अपने email के spam folder में चेक करिए mail दिखाई देने के बाद आपको उस पर क्लिक करना है आपका mail ted8 के नाम से आएगा उस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद mail के अंदर जहाँ पर दिखाई दे रहा है कि verify my email address यहाँ पर आपको क्लिक करना है verify में address पे click करने के बाद आपको यह page दिखाई देगा आपके screen पे यह page आ जाएगा यह page आने के बाद आपको आपके address बार में यह नीचे दी गई link डालनी है यह वह same link है जो पिछली बार आपने डाली थी यह link address बार में डालने के बाद आपको same पिछली बार जो screen आई थी वही आईगी यहाँ पर register और sign in लिखा है आप देख सकते हैं upper right hand corner में इस वक्त आपको click on sign in पर करना है आपको register पर नहीं करना है आप register कर चुके हैं अब आपको sign in करना है sign in पर करने के बाद आपके एक window आएगी जहाँ पर आपको all details डालने होगे आपके details जैसे कि आपका नाम, आप student हो, teacher हो, parent हो ऐसे कुछ details आपको यहाँ पर डालने होगे और यह डालने के बाद आपको continue पर click करना होगा click करने के बाद आप देख सकते हैं कि एक screen आएगी जहाँ पर जिसके अपर right hand side wall पर एक symbol है जो नया आ चुका है जहाँ पर पहले register और sign in होता था अभी वहाँ पर यह symbol आ चुका है इसका मतलब आप login कर चुके हैं आपका session login हो चुका है same इसी page पे scroll down करके आप नीचे इस course का content देख सकते हो नीचे आपको यह video दिखाई देगा जो की इसी course का है इस पर click करके आप यह video देख सकते हो या फिर आप यह watch पर click करके यह video दोबारा से देख सकते हो इसके बाद आता है think think पर click करने के बाद यहाँ पर एक quiz दी जाएगी यह quiz आप इस पर click करके solve कर सकते हो उसके बाद है dig deeper dig deeper में extra content आता है dig deeper पर click करने के बाद आपको extra की information मिलेगी जिसमें PDF और अन्य वीडियो जो कि आपकी information को बढ़ाएगे वो सारी चीज़े आपको यहाँ पर मिलेगी इसके बाद है discuss discuss में world के जो भी वेक्ति यह course कर रहे हैं उन सभी लोगों ने किये वे discussions यहाँ पर आपको देखने मिलेगी आप खुद भी यह discussions कर सकते हो और आखरी का है and finally and finally में कुछ extra कीचिशे दी गई है जैसे कि कुछ activities है, कुछ videos है और भी random चीज़े है जो कि आप वहाँ पर पढ़के स्वताहसे कर सकते हो इसी तरह से आप इस course को complete कर सकते हो हर एक student ने यह course करना चाहिए यह बहुत ही महत्वपुर्ण कोर्स है यहाँ पर इस course की information समाप्त होती है अगर आपको कोई भी doubt या आपको कोई भी difficulty आ रही है लॉग इन करने में, वीडियो देखने में आपकी कोई भी समस्या है तो आप वो मुझे comment में लिख सकते हो मैं आपके समस्या को solve करने के लिए पूरा प्रेतन करूँगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप प्लीज वीडियो को like कीजिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेर कीजिए अपने मित्रों के साथ ताकि उन्हें भी इसका फायदा हो और आप मेरे चैनल को subscribe और bell icon दबाईए ताकि आप तक ऐसे ही मैं वीडियो पोचाता रहूँ आप सभी का धन्यवाद